शुभ प्रभात प्यारे विद्यार्थियों, आज की हैप्पीनेस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे और खुश होकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं रेखा सिंह आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक और नई हैप्पीनेस की कहानी। तो आप सभी तैयार हैं हैप्पीनेस की कहानी सुनने के लिए? आइए सुनते हैं आज की हमारी हैप्पीनेस कहानी, ek baltipani. हमारी कहानी प्रतीक के बारे में है। आइए जानते हैं प्रतीक के साथ क्या होता है। प्रतीक के पापा जब से ट्रांसफ़र होकर सह परिवार इस शहर में आए हैं, वे और उनका परिवार पानी की किल्लत से परेशान हैं। सबसे अधिक परेशानी तो प्रतीक को है। कहाँ तो प्रतीक दिन में दो तीन बार नहाता था, लेकिन अब तो जैसे एक बाल्टी पानी भी मुश्किल से मिलता है। उस पर भी मम्मी की सौ सौ हिदायतें। वह कहता, पापा आप हमें कहाँ ले आए, हमें तो वापस ले चलिए। पापा मुस्कुरा कर रह जाते। एक दिन जब उसके पापा नहा रहे थे तो अचानक पानी बंद हो गया। पापा ने उसे पानी लेने के लिए पड़ोसी के घर भेजा। प्रतीक अपने पड़ोसी अंकल के घर गया। उसने देखा कि आंटी सब्जियों को अच्छी तरह से पानी से धोकर उसी पानी को घर के पेड़ पौधों में डाल रही थी। उसने अंकल से एक बाल्टी पानी मांगा। अंकल दाढ़ी बना रहे थे। अचानक प्रतीक का ध्यान वॉश बेसिन के नल पर गया। वह बंद था। अंकल, आपके यहाँ पानी नहीं आ रहा क्या? प्रतीक ने पूछा। आ रहा है बेटा, कहते हुए उन्होंने वॉश बेसिन का नल खोलकर दिखाया। फिर बोले, पर तुम क्यों पूछ रहे हो? अंकल, हमारे घर में पानी बंद हो गया है और मुझे भी एक बाल्टी पानी चाहिए, प्रतीक बोला। अंकल ने उसे एक बाल्टी पानी दिया। पानी की बाल्टी लाते हुए उसका ध्यान गया कि वह ब्रश करते समय हमेशा नल खुला रखता है। उसने सोचा कि हमारे यहाँ तो बहुत सारा पानी ऐसे ही नाले में बहा दिया जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, ये थी हमारी आज की हैप्पीनेस कहानी, ek baltipani. प्यारे विद्यार्थियों, हम सभी जानते हैं जल ही जीवन है। पानी के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। और आप ये भी जानते हैं कि हमारे देश के ऐसे बहुत सारे शहर हैं, ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पर बहुत ही कम पानी है। आप चित्र में देख पा रहे हैं कि लोग थोड़े से पानी के लिए कितनी लंबी लाइन लगाकर खड़े हुए हैं। आपने भी देखा होगा आसपास के क्षेत्र में कहीं-कहीं पर टैंकर से पानी आता है। जैसे ही पानी का टैंकर आता है, लोग अपने मटके, बाल्टी, जो भी उनके पास बर्तन होते हैं वो लेकर टैंकर पर टूट पड़ते हैं। कई कई जगह पर तो लोगों को पानी लेने के लिए कई किलोमीटर दूर चलकर जाना पड़ता है। अगर हम अपने आप को देखें तो हम कितना सारा पानी ऐसे ही बहा देते हैं। जैसे कि फल और सब्जियां धोते समय जो पानी होता है वो नल से बहकर नीचे चला जाता है। इसी प्रकार जब हम ब्रश करते हैं तो ब्रश करते समय वॉश बेसिन का नल खुला रखते हैं। नहाते समय अगर हम शावर का प्रयोग करते हैं और नल खुला रखते हैं तो भी बहुत पानी बर्बाद कर देते हैं। इसी प्रकार से कपड़े धोते समय भी बहुत सारा पानी बर्बाद कर दिया जाता है।
प्यारे विद्यार्थियों, कहानी में हमने देखा प्रतीक जब एक बाल्टी पानी लेने पड़ोसी के घर पर जाता है तो वहाँ पर आंटी सब्जियों को धो रही है और जो पानी बचता है वह वह पौधों में डाल देती है। अंकल भी दाढ़ी बना रहे हैं, लेकिन वॉश बेसिन का नल बंद रखते हैं। और यह सब देखकर प्रतीक को एहसास होता है कि उसके घर में कितना पानी बर्बाद कर दिया जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, हम सभी को भी पानी का बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि पानी की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है। माना कि हमारे घर में अच्छे से पानी आता है, लेकिन बाकी जगह पर पानी अच्छे से नहीं आता है। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर लोगों को पानी की बहुत बड़ी समस्या है। आप किस किस तरह से पानी को बचा सकते हैं अपने घर में, इसके बारे में सोचिए और मुझे बताइए कि ऐसे कौन-कौन से काम हैं जिनमें आप पानी को बचा सकते हैं। कुछ और भी सवाल हैं आपसे, क्या आपको भी कभी पानी की कमी का सामना करना पड़ा? ऐसा होने पर आपने क्या किया, बताइए। पानी को बचाने की आवश्यकता क्यों है, इस पर बातचीत कीजिए। आपके घर में पानी का प्रयोग कैसे होता है, किस किस तरीके से आप पानी का इस्तेमाल करते हैं? आप प्रतीक की जगह होते तो आप क्या करते और क्यों करते? इन सभी सवालों के बारे में सोचिए और इनके उत्तर सोचने के बाद आप मुझे बताइए। साथ ही हमारी कहानी ek balti pani अपने परिवार के साथ साझा कीजिए और उनसे बातचीत कीजिए कि पानी का कितना महत्व है और आप किस-किस तरीके से पानी को बचा सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी आप इस विषय में बातचीत कर सकते हैं और पानी बचाने के नए-नए तरीकों के बारे में आप सोच सकते हैं। क्या आपने नया तरीका खोज निकाला है, इसके बारे में आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ प्यारे विद्यार्थियों, कहानी आपको पसंद आई होगी और साथ में कहानी से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद सभी का।